दोस्तों, इसमें आपको company fitted double distributor valve मिल जाते हैं, जिससे कि आप ट्रिपिंग ट्रॉली या कोई भी लेज़र लेवलर बड़े आसानी से चला सकते हैं, जो कि इसका लीवर आपको सीट के पीछे ही साइड में मिल जाता है। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन किया गया है इसके पीटीओ की। तो पीटीओ इसमें काफ़ी दमदार मिल जाती है, जो कि इसमें आपको 540 स्टैंडर्ड आरपीएम के साथ में चवालीस दशमलव नौ एच की पीटीओ पावर मिल जाती है। मल्टी स्पीड पीटीओ एंड 540 रिवर्स पीटीओ का ऑप्शनल मिल जाता है। आप जो चाहें ले सकते स्वागत है आप सबका आज की एक और नई शानदार फ्रेश वीडियो के साथ। इस वीडियो पर हम महिंद्रा की तरफ़ से एक दमदार ट्रैक्टर का फुल डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप अपने ट्रैक्टर से भाड़ा वाला काम या फिर रोटावेटर ऐसे इम्प्लीमेंट चलाते हैं जो कि पीटीओ से चलते हैं तो यह ट्रैक्टर आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको एक का हाई टॉर्क इंजन दिया गया है। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा, जिस ट्रैक्टर पर टॉर्क ज़्यादा मिलता है, उस ट्रैक्टर पर ताकत भी ज़्यादा रहती है और वह ट्रैक्टर कम डीजल खपत के साथ में अच्छा माइलेज देता है और आप ज़्यादा से ज़्यादा काम बड़े आसानी से कर सकते हैं। यही नहीं दोस्तों, इसमें आपको डबल डबल टेंडम पंप देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक हाइड्रोलिक के लिए दिया गया है और एक स्टीयरिंग के लिए दिया गया है। दोस्तों, दोनों पंप अलग अलग होने से दोनों की मेंटेनेंस कॉस्ट घट जाती है और ये दोनों लॉन्ग लाइफ सर्विस देते हैं। दोस्तों, अगर बात करें इसकी एयर फिल्टर की तो इसमें आपको three stage oil bath type का एयर फिल्टर देखने को मिल जाता है। और अगर बात करें इसकी इंजन ऑयल फिल्टर की पोजीशन की तो कंपनी ने यहाँ पर रखा है, जो कि इसका टूट फूट बहुत ही कम होने वाला है। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा, इसमें आपको कोई डोजर वगैरह या एक्स्ट्रा इंप्लीमेंट अटैच करना है तो कंपनी फिटेड आपको होल मिल जाते हैं, ताकि आप कोई भी एक्स्ट्रा इंप्लीमेंट बड़े आसानी से अटैच कर सकते हैं। अगर बात करें दोस्तों इसके फ्रंट एक्सल की तो फ्रंट एक्सल आप देख सकते हैं, काफ़ी हैवी ड्यूटी मिल जाता है, जो कि बो टाइप में किया गया है। और दोस्तों जिस ट्रैक्टर का फ्रंट एक्सल बो टाइप में मिलता है, उस ट्रैक्टर की कटिंग और भी ज़्यादा पावरफुल और कम जगह पर आप ट्रैक्टर को बड़े आसानी से मोड़ सकते हैं। अगर बात करें स्टीयरिंग की तो इसमें आपको dual acting hydraulic power steering देखने को मिल जाती है, जो कि महिंद्रा अधिकतर ड्यूअल एक्टिंग हाइड्रोलिक ही प्रोवाइड कराता है। दोस्तों अगर बात करें टायर साइज़ की तो इसमें आपको कंपनी फिटेड सात पचास सोलह का फ्रंट टायर साइज़ मिल जाता है, जो कि कैटेगरी के हिसाब से काफ़ी अच्छा टायर इसमें दिया गया है। अब दोस्तों मेन बात आती है इसके इंजन की तो कंपनी फिटेड आपको इसमें सिंगल डीजल फ़िल्टर देखने को मिल जाता है। अगर बात करें फ्यूल पंप की तो इसमें आपको माइकोबॉस का इनलाइन पंप देखने को मिल जाता है और यह ट्रैक्टर आपको चार सिलेंडर इंजन के साथ में दिया गया है। अगर बात करें एचपी की तो यह ट्रैक्टर आपको 50 एचपी कैटेगरी के अंदर मिल जाता है, जो कि यह ट्रैक्टर पर आपको इंजन के इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम मिल जाते हैं। दोस्तों जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया था, इसमें आपको एक सौ अंठानवे एन का टॉर्क दिया गया है। अगर बात करें इसकी कूलिंग की तो यह ट्रैक्टर आपको वाटर कूल्ड इंजन में मिल जाता है। दोस्तों इसमें आपको ढाई किलो वाट की बारह वोल्ट सेल्फ मोटर मिल जाती है, जो कि सेल्फ मोटर की पोजीशन कंपनी ने यहाँ पर प्रोवाइड कराई है। काफ़ी दमदार सेल्फ मोटर इसमें दी गई है। दोस्तों काफ़ी दमदार ट्रैक्टर है उन किसानों के लिए जो किसान अपना ट्रॉली पर या फिर भाड़ा वाला काम करते हैं, रोटावेटर चलाते हैं। काफ़ी दमदार ट्रैक्टर है और इसमें आप देख सकते हैं लोहे का टूल बॉक्स कंपनी ने यहाँ पर प्रोवाइड कराया है, जो कि इसकी पोजीशन यहाँ पर मिल जाती है।
दोस्तों, अगर बात करें इसके प्लेटफॉर्म की और पैदान की तो पैदान आप देख सकते हैं काफ़ी हैवी ड्यूटी मिल जाता है और जिसका प्लेटफॉर्म भी है काफ़ी हैवी ड्यूटी बनाया गया है। इस वीडियो पर हम रिव्यू कर रहे थे महिंद्रा की तरफ से आने वाला महिंद्रा पाँच सौ पचासी D I X P plus दो हज़ार बाईस लेटेस्ट मॉडल, जो कि कंपनी ने इसे 50 एच पी कैटेगरी के अंदर लॉन्च किया है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ट्रैक्टर का लुक कुछ इस तरह का मिल जाता है। महिंद्रा पाँच सौ पचासी D I X P plus की ब्रांडिंग आपको थ्री डी में क्रोम फिनिश के साथ में दी गई है। दोस्तों, महिंद्रा का ट्रैक्टर है, काफ़ी ज़्यादा माइलेज देने वाला है। महिंद्रा के हर मॉडल काफ़ी ज़्यादा माइलेज देते हैं। स्टिकर की बात करें तो कंपनी ने चेंजेस किया है, काफ़ी ज़्यादा स्टिकर अच्छा लगा दिया है। अगर बात करें बैटरी की तो इसमें आप देख सकते हैं बैटरी आपको साइड माउंट मिल जाती है, जो कि सौ एच बारह वोल्ट की बैटरी दी गई है। दोस्तों, बैटरी का बॉक्स देख सकते हैं आपको सादा मिल जाता है, कोई लोगो वगैरह इसमें नहीं दिया गया है। अगर बात करें फ्रंट की तो फ्रंट में आप देख सकते हैं आपको जाली मिल जाती है, जो कि ट्रैक्टर को कूलिंग सिस्टम को और भी ज़्यादा खास बना देता है। अगर बात करें दोस्तों इस तरफ की तो इस तरफ भी आप देख सकते हैं महिंद्रा का वही पाँच सौ पचासी D I X P plus का थ्री डी में लोगो दिया गया है, जो कि काफ़ी दमदार कंपनी ने इसके स्टिकर पर चेंजेस किया है। अगर बात करें पीछे वाले टायर साइज़ की तो इसमें आपको चौदह नौ अट्ठाईस का दिया गया है, जो कि काफ़ी बड़ा टायर साइज़ मिल जाता है। दोस्तों, पीछे का लुक आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का दिया गया है, जो कि सीट के पीछे आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। दोस्तों, रात में काम करने के लिए इसमें आपको सिंगल एक हेलोजन टाइप की हेडलाइट मिल जाती है, जो कि कंपनी फिटेड दी गई है, जिसका इस्तेमाल कर कर आप रात में बड़े आसानी से अपना काम कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें इसके लिंकेज की तो इसमें आपको company fitted single point linkage मिल जाता है, जिससे कि टॉप लिंक को आप बेहतर तरीके के साथ में फंसा कर इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑटोमेटिक सेंसिंग दी गई है। दोस्तों, इसमें आपको company fitted double distributor valve मिल जाते हैं, जिससे कि आप ट्रिपिंग ट्रॉली या कोई भी लेज़र लेवलर बड़े आसानी से चला सकते हैं, जो कि इसका लीवर आपको सीट के पीछे ही साइड में मिल जाता है। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन किया गया है। दोस्तों, आप देख सकते हैं अगर बात करें इसके पीटीओ की तो पीटीओ इसमें काफ़ी दमदार मिल जाती है, जो कि इसमें आपको 540 स्टैंडर्ड आरपीएम के साथ में चवालीस दशमलव नौ एचपी की पीटीओ पावर मिल जाती है। मल्टी स्पीड पीटीओ एंड 540 रिवर्स पीटीओ का ऑप्शनल मिल जाता है, आप जो चाहें ले सकते हैं। दोस्तों, इसमें आपको सैंतीस लीटर पर मिनट की हाइड्रोलिक ऑयल फ्लो मिल जाती है, जिससे कि इसकी ट्रैक्टर की सेंसिंग और भी ज़्यादा खास हो जाती है। अगर बात करें इसके लोअर लिंक की तो इसमें आपको लोअर लिंक देख सकते हैं काफ़ी हैवी ड्यूटी मिल जाते हैं, जो कि इसकी लोअर लिंक को आपको सेट करने के लिए जैक सिस्टम नहीं मिलता है, चेन सिस्टम ही दिया गया है। अगर बात करें इसके रियल एक्सल की तो इसमें आपको डबल इनबोर्ड रिडक्शन टाइप का रियल एक्सल देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी पावरफुल इसका रियल एक्सल दिया गया है। 1850 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है। अब चलते हैं दोस्तों, दिखाते हैं इसका प्लेटफॉर्म। तो प्लेटफॉर्म देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म इसमें दिया गया है। दोस्तों, प्लेटफॉर्म में आपको बम्ब मिलता है, पूरा फ्लैट नहीं मिलता है। ये आप देख सकते हैं जैसी कैटेगरी है उस हिसाब से प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है।
अगर बात करें इसके लो बार लीवर की तो इसका लो बार लीवर काफ़ी छोटा किया गया है और हाई बार लीवर आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा किया गया है। डबल क्लच मिल जाता है और आठ प्लस दो का फुल कांस्टेंट में सेंटर शिफ्ट गियर बॉक्स मिल जाता है। दोस्तों, इसमें आपको साइड शिफ्ट गियर बॉक्स नहीं मिलता है, इसमें आपको सेंटर शिफ्ट गियर बॉक्स ही मिलता है। काफ़ी अच्छी जगह मिल जाती है, फेंडर में भी काफ़ी अच्छी जगह मिल जाती है। अब चलते हैं ऊपर और दिखाते हैं ऊपर का व्यू। तो सीट के सामने आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी जगह मिल जाती है। सीट की अगर बात करें तो इसमें आपको डिलक्स टाइप की एडजस्टेबल सीट मिल जाती है और सीट का साइज़ देख सकते हैं काफ़ी बड़ा किया गया है। अगर बात करें इसके फ्यूल टैंक की तो इसमें आपको उनचास लीटर वाला फ्यूल टैंक मिल जाता है, जो कि एक बार भरने पर आप लंबे समय तक काम कर सकते हैं। सिंगल पीस बोनट मिल जाता है। महिंद्रा के अधिकतर हर मॉडलों पर सिंगल पीस बोनट ही दिया जाता है। दोस्तों, अगर बात करें साइड की तो देख सकते हैं साइड में सीट के कुछ इस तरह के लीवर दिए गए हैं, जो कि हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए दो लीवर मिल जाते हैं, पोजीशन कंट्रोल लीवर और ड्रॉप कंट्रोल लीवर, जिससे कि आप हाइड्रोलिक को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें आपको लाल वाला लीवर बाहर तरफ मिल जाता है। अगर बात करें ब्रेक की तो इसमें आपको ऑयल वाले ब्रेक देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों, आज के टाइम पर अधिकतर ट्रैक्टर कंपनियाँ ऑयल वाला ब्रेक ही दे रही हैं, जो कि लॉन्ग लाइफ सर्विस देते हैं। अगर बात करें इसके डैशबोर्ड की तो डैशबोर्ड आप देख सकते हैं वही पुराना वाला लुक मिल जाता है, जो कि हावर्स मीटर आपको डिजिटल में दिया गया है और बाकी सब कुछ आपको एनालॉग टाइप में मिल जाता है। इंजन के 2500 आरपीएम मिल जाते हैं। और दोस्तों, अगर बात करें इसकी स्टीयरिंग की तो स्टीयरिंग आपको काफ़ी छोटी मिल जाती है। तो दोस्तों, ये था महिंद्रा की तरफ से आने वाला महिंद्रा पाँच सौ पचासी D I X P plus दो हज़ार बाईस लेटेस्ट मॉडल। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। आगे ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी भी दबा दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, इसमें आपको 6000 घंटे या 6 साल की वारंटी मिल जाती है, जो कि आज की ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज़ के अंदर सबसे ज़्यादा वारंटी महिंद्रा ट्रैक्टर ही दे रहा है, जो कि इसमें आपको 6000 घंटे या 6 साल की वारंटी मिल जाती है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।